दिव्वे हिमाचल टीवी में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं आज दुपहर हिमाचल आई शुरुवात करते हैं दुपहर तक की कुछ चुनिंदा खबरों से सोलन में सफाई कर्मियों ने सड़क पर फैंका कुड़ा होडिंग्स पारने के दौरान मुलाजिमों से हुई बचसलू की मचा बबार चौपाल शिम्ला रूर पर खाफनाख हादसा एक की मौत तीन जखमी कर्सोग के सरते ओला तक सड़क का सपना होगा पूरा मांजो से भी होगा न्याय MLA ने किया खुला सा दिव्वे ही माशल बना किसानों की आबा सुखाहार नहर से हटाई लोहे की जंग लगी पाई पे अब समचार विस्तार से जिला मुख्याले सोलन में नगर परिशत के सफाई करमचारियों ने जोरदार प्रदर्शन किया आलम यह था कि उन्होंने सोलन के ओल्ड इसी आफिस चॉक पर शहर का सारा कुडा भी खेर दिया करमचारियों का कहना है कि जब नगर परिशत के आदेशा नुसार बे लोग शहर में लगी होर्डिंग्स को फाड़ रहे थे तो कुछ लोगों ने करमचारियों के दो लड़कों के साथ बदसलूकी की इसे से भड़के सफाई करमचारी सुभा करीब साड़े नौ बजे ओल्ड इसी चॉक पर एकत्र होे इन करमचारियों का धरना प्रदर्शन लगाता तीन घंटे से भी अधिक तक जारी रहा इनका कहना था कि जब तक बदसलूकी करने वाले उनसे माफी नहीं मांग लेते तब तक प्रदर्शन जारी रहेगा चापाल शिम्ला मारक पर रेयोनी के समीफ गलू में एक कार दुरखटना ग्रस्त हो गई हाथ से में कार सवार एक व्यक्ति की मात हो गई जबकि तीन अन्य कंभी रूप से घार हो गई जानकारी के अनुसार ठ्योक के सैंसे चापाल की तरह फारही मारूतिकार सडक से करीब 30 फीट नीचे जागरी गारी में पांच लोग सवार थे जिम्में से एक व्यक्ति मोहन सिंग की चापाल अस्पताल में उपचार के दौरान मृत्य हो गए जब की तीन अन्य गंभी रूप से घायल प्यक्तियों को आई जीम्म से शिम्मला रेफर कर दिया गया है मामूली रूप से घायल एक व्यक्ति को चापाल अस्पताल में प्रात्में को उपचार देने के बाद छुट्टी दे दी गए है करसो के बेहर दुर्गम क्षेतर सरतियोला माजो तक सड़क पहुचाना सरकार की प्रात मिता है उसी के चलते मुखे मंत्रे प्रथम चरण के लिए 10 लाख रुपे की राशी प्रदान कर चुके है यह जानकारी विधाय खिरालान ने दी है वह उक्तक क्षेतर से पंचायत प्रधान दीवाचन के ध्यक्षता में आये प्रतिनी धी मंडल से बात कर रहे थे उन्होंने बताये कि दुर्गम क्षेतर सरतियोला तक सड़क निर्मान का कारे चला हुआ है मात्र 500 मीटर कारे बचा है जिसे युद्ध स्तर पर पूरा करने के लिए दिशानिर्दे इश्टे दिये गया है वही माजूतक सड़क बनाने के लिए FCA की आपचारिकता अंतिम दौर में है पहुंचने के लिए है और हमारा भी लक्षे कि यह सलक जल्दी से पहुंचे ताकि सुर्टयादा पंचायत हेड़कोटर सलक से जुड़ सके और दूसरा जो एक मारा पुलिक मत मांजू है मांजू गाउं को लेकर के भी मैंने इसको MLA प्रॉट्टी में डाला है सुर्टयादा से लेकर के मांजू तक इसका डिप्यार तियार हो रही है और इसके साथ साथ इसका FCA केस के लिए भी उसका भी FCA केस बल रहा है उसके टेंडर लग चुकते हैं हिमाचल में डिवे हिमाचल मीडिया ग्रुप किसानों का सबसे बड़ा साथी है किसानों की हर्मांग को डिवे हिमाचल सरकार तक ले जाता है और उसे पूरा करवाकर ही तम लेता है इसी कड़ी में दिवे हिमाचल ने अम नगरोटा सूरिया में सूखाहार नहर को समारने की मुहिम छेडी है जिसने रंग दिखाना शुरू कर दिया है दिवे हिमाचल ने कुछ दिन पहले अपने समाचारों से इस नहर में जंक खा रही पाइपों का मसला उठाया था नगरोटा सूरिया में जलशक्ती विभाग ने पांच वर्ष पहले नहर के लिए लोहे की पाइपे मंगवाई थी ये पाइपे नहीं डाली गए थी और ये जंक खा रही थी दिवे हिमाचल द्वारा मसला उठाने की बाद इन पाइपों को उठा दिया गया है किसानों ने इसके लिए अगरणी मीडिया ग्रूप का आभार जटाया है वही नहर के जीरनोधार की भी मांग उठाई है